मैं डॉक्टर अरून व्यास एसोसियेट प्रफेसर जियोलोजी गवर्मेंट बांगर कोलेज डीडवाना विद्यार्थियों आज के इस वैख्यान में आर्थिक भूविज्यान अथार्थ एकोनोमिक जियोलोजी से संबंदित एक महत्वपून टॉपिक राजस्थान की खनी संबंद में उससे जूड़ी ध संपंदा में अथार्थ मेर्थिक मिनड़न शिन राजस्थान आज द्हात्तविक खनीज राजस्थान में पाई जाने वाहाली धादात्विक खनीज शंपता के बारे में इस व्यक्यान में आपको मैं Economic Geology के संदर्ब में ये Metallic Mineral Sin राजस्तान टॉपिक पर जानकारी परदान करूँगा राजस्तान में अगर हम खनी संपता के बारे में बात करें तो 69 minerals जिसमें से 46 major minerals और 23 minor minerals की inventories पाई जाती है Museum of minerals कहें अगर राजस्तान को तो यह कोई अतिस्योक्ति नहीं और यह जो 69 minerals है अब तो आज की तारीक में अगर इसको अपडेट करते हुए बात करें तो लगबग असी खनीजों की राजस्तान के अंदर रिपोर्टिंग हो चुकी है और खनन का कारी किया जा रहा है राजस्तान को रेविन्यू के संदर में अगर हम बात करें तो माइनिंग इंडूस्ट्री स्टेंड आउट एस दे सेकंड लार्जेस्ट एम्प्लॉइमेंट सेक्टर नेक्स्ट तो अग्रिकल्चर इन दे स्टेट अव राजस्तान राजस्तान की जो चट्टाने है जियोलोजिकल टाइम स्केल के लेक्चर के दौरान और राजस्तान के भूग्यान से समधित जब भी हमने जानकारी आपके साथ साजा की व्याख्यानों में व्याख्यानों में हैं तो हमने आपको बताया कि राजस्तान में आठ DID पूरा जेलोजिकल टाइमिस के लगर हम उपर चले जाए जो कोटर्णरी का होलोसीन का जो पिरण है तो थार का डेजर्ट जो है वो क्वाटर्णरी में आता है तो आर्केन से लेके क्वाटर्णरी तक का लंबा जियोलोजिकल इस्ट्री राजस्तान में मिलता है और इन रॉक्स के अंदर विविन परकार के खनीच पाए जाते हैं जिसमें कुछ कुछ नॉन मेटलिक हैं आज की इस चर्चा में इस व्याख्यान में हम मेटलिक मिनरल्स के बारे में चर्चा कर रहे हैं दा इंपोर्टेंट मेटलिक मिनरल्स बिंग प्रडूस इन दे स्टेट आर गोल्ड शिल्वर आइरन ओर मैगनीज ओर लैड जिंग टंगस्टन कॉपर अब इन खनीचों को अगर हम अलग-अलग क्लासिफाइड करें तो इनवेल्यूएबल मेटलिक मिनर्स में गोल्ड औंड सिल्वर फैरस मिनर्स में आइरन ओर मैगनीज ओर अंटंगस्टन नॉन फैरस मिनर्स में बात करेंगे तो लैड जिंक और कॉपर रेडिय अक्टिव मिन्डल्स की बात करेंगे तो उसमें यूरेनियम और अगर मेटलिक मिन्डल्स में मेगनीशियम बेरिलियम और कैड्मियम यह राजस्तान में मेटलिक मिन्डल्स के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो यह मोटा-मोटा एक आउटलाइन है गोल्ड के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे सोना फाउंड़ेट भूकिया बासवड़ा डिस्टिक में उसके अलावा देवतलाई अमरगड जहीकडी एरिया इन भीलवड़ा डिस्टिक दानवा इन सिरोई डिस्टिक राजपूरा दरीबा उदेपूर डिस्टिक बास्ता अजमेर डिस्टिक एंड खेदरी जुन जुनो डिस्टिक यह वह इलाके हैं जहां पर गोल्ड की रिपोर्टिंग है दूसरे सब्दों में राजस्तान के संदर में जब गोल्ड की बात करते हैं तो टोटल ऑब 118.88 million tons of gold ore resources were estimated in the state including 105.81 million tons resources of Bhukya, Jagpura, Delvada belt in Baswada district यानी 118 million tons में से 105-106 million tons जो हैं इस बेल्ट में ही मिलते हैं विच 0.50 gram per ton cut-off grade जो गोल्ड की cut-off grade है वो 0.50 gram per ton gold was also approved along with copper in धानी बस्री एरिया ऑफ दोसा डिस्टिक खेडा मुंडिया वास एरिया ऑफ अलवर डिस्टिक और डॉकन एरिया ऑफ सीकर डिस्टिक besides above gold is also extracted as by product in k3 copper belt जो की जुन जुन रिस्टिक में अवस्तित है उसके बाद हम सिल्वर की चर्चा करें फाउंड इन जावर एंड राजपूरा दरीबा माइन्स एज बाइप्रोडक्ट उद्यपूर रिजन में अगूचा बिल्वडा लिस्टिक में भारक बिल्वडा खेथडी कॉपर डिपोजिट जुन अंबाजी सेंद्रा बेल्ट एडचितर बसंदगर्ड पीपला अजार एंड दानवा एरियाज यह वो लोकलिटीज हैं जहां पर सिल्वर की रिपोर्टिंग है कि आगे हम आइरन की बात करें तो आइरन जो है चौमू मोरिजा बनोल एंड नीमला जैपूर डिस्टिक में लालसोड तैसील अब दोसा टॉंडा एंड जमालपूरा इंजुनू नीमका थना एंड रामपूर इंड सीकर डिस्टिक राजगड अलवर में बिगो टू जहाजपूर बिलवड़ा डिस्टिक में नथार्या का पाल इ यह आइरन के लोकलिटीज जो रिपोर्टेड है उसके बारे में दा आइरन ओर डिपोजिट्स आड लोकेटेड इन दिस्टिक आप जैपूर उदेपूर जुन्जनू सीकर बीलवड़ा अलवर्ड भरतपूर दोसा एंड बासवाड़ा डिस्टिक अपाउट 2,621 मिलियन इस रिसोर्स और आइरन ओर बोथ हेमेटाइट और मेगनेटाइट जो इसके ओर्ज है तो 2,621 मिलियन टन्स आर एस्टिमेटेड इन दा स्टेट राजस्तान के अंदर टोटल इसका आइरन खनीच का ये निक्सेब है टोटल the important localities of iron ore are मोरिजा नीमाला जैपूर डिस्टिक में लालसोड दोसा डिस्टिक में रांपूरा और डाबला सिकर डिस्टिक में ताउन रूड़ा जुझनु डिस्टिक में पूरबनेरा और बिगोध बीलवडा में नतारा की पार्ल थूर उद्यपूर डिस्टिक में इंदरगड मोहनपूरा बुंदी डिस्टिक में देदरोली लिलोटी और टोडूपूरा और खोरा करोलो डिस्टिक में यह वो लोकलिटीज हैं जहां आयरन की रिपोर्टिंग राजस्तान में जियोलोजिस द्वारा बताई गई है मैंगनीज की बात करें मेंगनीज्ज फाउंड यあっ खुंटा kaurll तिरपरशूंद्री damn तंबस्रा शागवा सिवान्या एंद गातिया इन बास्वडा इस्टिक्स मेंगनीज में इन राजस्तान म्ैनीज दिपोजिट्स मेंदीशिक्र इस्टिक्क ओप बास्वडा विर इजेजिशव्डा के गुटियाक्षि लगिश्वा समीटरी के रथी मुरी तक फैलावा है बास्वाडा दिस्टिक्ट में देपोजिताइड लोकेटेड एड सिवानिया काला कुंटा गातिया लिलावनी इटाला तमेश्रा एंड खेरिया इस्मॉल डिपोजित्स ओप मेगनीज आर ओल्सो लोकेटेड नियर विलेज निगाडिया इन राशमन दिस्टिक्ट छोटी सार बड़ी सार इन उद्यपूर टोटल ओप 5.78 मिलियन टन्स रिसोर्सेज ओप मेगनीज है विन एस्टिमेटेड इन दा राजस्तान स्टेट अब अधरि दिस्टिक्ट हमर्तिया डुंगरपूर रडिक्स बिराट्य कूर्द नाना बर करार मोटीउं पिपलिया बाबरा यह पालि डिस्टिक्स लदेरा इन जैपू डिस्टिक पडंगा रूपनगर अजमे डिस्टिक और सिरस और शोहला इन टॉंक डिस्टिक यह वो लक्लिटी जहां पर टंगस्टन रिपोर्टेड है टंगस्टन के बारे में अगर हम विस्तार से बात करें तो टंगस्टन इसे मैटल ऑप स्टेटेजिक इंपर्टेंस दचीप सोर्स अफ टंगस्टन और वल्ल्फरमाइट एंड शीलाइट थे स्टेट हैज अबाउट 23.92 मिलियन टन्स रिसोर्शेज ऑप टंगस्टन ओर या डिस्टिक शिरोई में डेगाना एंड बाल्दा वर दा ओनली ऑपरेटिव माइन्स प्रोड्यूसिंग मियेगर क्वांटिटीटीज ऑप कंसेंट्रेट होवर ओविंट्टो एकोनोमिक नॉन वाइबलिटी देयाव बिन क्लोज डाउं बाल्दा में और टंगस्टन बा इस स्लाइड में दिखाया गया है आगे हम बात करते हैं लेड और जिंक की जावर डिपोजिट वर्ड फैमस राजपूरा दरीबा और जावर दोनों उदेपर डिस्टिक्स में इसके अलावाज में भीलवडा टॉंक बुंदी शिरोई पाली और सवाई मादूपूर में ल और जिंक और शिल्वर अगर इनके साथ भाई प्रॉडक्ट के रूप मिलता है इनके बारे में अगर हम चर्चा करें तो राजसान इस एंडूर्ड विद लार्जेस्ट लेड जिंक ओर डिपोजिट विपोजिट हैं रिसोर्सेज अफ 629.92 मिलियों टन्स दे इंपोर्ट अब अगर हम कॉपर की बात करें इन इस्टेट कॉपर डिपोजिट साथ लोकेट इन दिस्टिक अफ जुझनू सिकर सिरोई उद्यपूर भीलवाड़ा अजमेर अल्वर बरतपूर चितोड़गर्ट राजसमंद औ दुंगरपूर विद रिसोर्सेज ऑप 809.09 मिलियों टन्स दे इस्टेट पोजसेश सब 54% of the total resources of the country यानि कॉपर का जो टोटल रिसोर्स है कंट्री का उसका 54% से राजस्तान से है तो यह इस कॉपर के संदर में बात वी जैसे भी हमने का केतली कॉपर बेल्ट एक्स्टेंट फ्रॉम सिंगाना टू रगुनाथ पूरा इन जुझनू दिस्टिक Sikr में शिरोइ में भिलवाडा में बरतपूर में बास्वाडा में अजमेर में और उदयपूर में भी कॉपर की रिपोर्ट इंग है य एक केत्री में जुक केत्री कॉपर माइंस अब हम अब यूरेनियम की बात करें युरेनियम फाउंड इन पुत्वई हमीरगड बेसिन इन चितोडगड, उम्रा एन उदेश अगर और काला मगरा हल्दी गाटी एरिया उदेपुर दिस्टिक, कोलियान और सलादीपुरा टु गाठेश्वर इन सिकर दिस्टिक, इंडोलाव की धनी, डीडवना, कटोती और डाडनो एरिया ओप नागोड इस्टिक, यह जो नागोड इस्टिक में उरेनियम जो रिपोर्टेड है वो के अंदर नीचे ग्राउंड वाटर के साथ दी उरेनियम की मात्रा रिपोर्टिंग की गई है अब हम मेगनेशियम की बात करें, फाउंड इन अजमेट इस्टिक, डीपोजिट्स आरेट, शरूपा, गाफ़ा, कुंडल, और कली डूंगरी, और अस्सेटेड वित रॉक्स आप देली सूपर ग्रूप, इन उदर्पूर इस्टिक, मेगनेशाइट अकरेंसे अद मेगनेशियम रिपोर्टेड है, अब हम बेरिलियम की बात करें, बेरिलियम फाउंड इन अजमेर, बिल्वाडा, राजसमन, शिरोई, एन टॉप दिस्टिक्ट्स, अन्त में अब हम कैडमियम के बारे में चर्चा करें, कैडमियम फाउंड एस्टेड विजिंक अट लैड जिंक माइन इन अजमेर, बिल्वाडा, राजसमन, शिरोई, एन उद्यपूर दिस्टिक्ट्स, लैड जिंक सलफाई दोर, एड जावर माइन इन उद्यपूर, कैड उनमें कैडमियम को बाई प्रोड़क्ट के रूप में प्राप्त किया जाता है, तो ये मेटलिक मिनरल वैल तो आप राजस्तान के बारे में इस व्याख्यान में मैंने आपके साथ चर्चा की, इंटरनेट के माधियम से जो जानकारियां उपलब्द होती है, उनका इन यूट्यूब चैनल पे परसाण के लिए जो आपको पढ़ाने के लिए जो जो जियोलोजिकल इसूस पे यूट्यूब चैनल पे जो वीडियो अपलोड किये जा रहे हैं, उनमें इनका उपयोग किया जा रहा है, और चुकि ये अकडमिक इंटरेस्ट के लिए है, इसल साजा की जा रही है, आगे रामपूरा अगूचा की खान की कुछ महत्रों चित्रों के साथ ये व्यक्ष्यान समाप्ति का और ले जाओंगा, लेकिन आपको फिर से एक बार आग रहे हैं, इस वीडियो का पीडिये भी आपके साथ वाट्ट्चैप ग्रूप में क्लास कोविड की इस महमारी के दौर में घर पर जो पढ़ाई कराने का आपका ये प्लेटफर्म के माद्यम से जो हमारा प्रियास है, उसमें आप घर बैठकर भी अधियन करें, और कल 15 अगस्त को सुद्धंत्रता दिवस हैं, इस अफसर पर सभी विद्यार्थियों को बहुत हार जियोलोजी के सब्चेक्ट से मुतालिक आपको जो लेक्चर दिये जा रहे हैं, उनको दिहान से सुनें, उनकी पीडियेप को देखें, पढ़ें, और एसाइन्मेंट में जो आपको प्रस्ण पुछे जाते हैं, उनका उत्तर नोटबुक में तयार करके अपने नोट्स भी बनाएं, ये चित्र डामपूरा अगुचा माइन्स के, खदान के भीधर किस तरह काम किया जाता है, ये खुबसुरत चित्र, आप इन चित्रों से समझ सकते हैं, कि माइनिंग इंजिनिरिंग में और जियोलोजिकल विंग में किस तरह से लोग साजा रूप में काम करके, आ करके रिवेन्य जनरेट करते हैं, जो कि आर्थिक पहलू जियोलोजी का एक महतुपूर्ण गटक हो सकता है, दन्यवाल